प्रदेश प्रवक्ता अवनीश सिंह बुंदेला ने कहा कि 2022 का मोदी सरकार का बजट एक बार फिर जनता के लिए झूठ पर पुलिंदा साबित हुआ है। जो मोदी सरकार 2014 में सत्ता में आई थी तो स्मार्ट सिटी की बात करती थी। आज इस बजट में कहीं स्मार्ट सिटी की कोई चर्चा नहीं है, बल्कि उसके एब्ज में आप कहते हैं कि हम अर्बन डेवलपमेंट समिति का गठन करेंगे।
मोदी सरकार किसानों की आय को दुगना करने की बात करती थी, आज आप देखें तो 2022 आ गया मोदी जी, उसके ऊपर कहीं आपने चर्चा भी नहीं की। आप कहते हो वन टैक्स वन नेशन, ठीक है, आपने जीएसटी कलेक्शन बढ़ाया, आपके जीएसटी कलेक्शन में चौंसठ प्रतिशत वृद्धि हुई और आपका राजस्व बढ़ा मोदी जी, फिर आपका राजकोषीय घाटा निरंतर क्यों बढ़ रहा है? साढ़े नौ प्रतिशत के आसपास आपका राजकोषीय घाटा है। ना तो कहीं डीजल पेट्रोल की कीमतों में राहत है, पुराने वादों की कहीं बात नहीं होती। आपने पिछले बजट में कहा था मोदी जी कि हम ग्यारह हजार किलोमीटर नेशनल हाईवे बनाएंगे एवं साढ़े आठ हजार किलोमीटर हम ग्रामीण स्तर पर सड़कें बनाएंगे, वो तो बनी नहीं। अब आप क्या कहते हैं, हम पच्चीस हजार किलोमीटर की सड़कें बनाने का इरादा रखते हैं। मतलब फिर से एक छलावा मोदी जी, आपने फिर से इस बार घोषणा कर दी, क्या फिर से एक, एक सरकारी कंपनी को बेचने जा रहे हैं, एलआईसी का आप आईपीओ लाने जा रहे हैं। मतलब ये अजीब तरह का बजट हुआ मोदी जी कि जिसमें हर बार आप आते हैं और बैंकों को और नए नए पीएसयू को बेचने की बात करते हैं।